एग्रीकल्चर मार्केट प्रोड्यूस एक्ट ये सर छोटू राम ने बनवाया था।
पढ़ते पढ़ते वकालत करते थे, फिर 1926 में आईसीएस की परीक्षा दी। बंगाल से सैनियाल को लाकर यहाँ हेडमास्टर लगवाया। सेक्रेटरी को आदेश दे दिया, जो भी जमींदार का अनाज खरीदेगा मंडी में बोली लगा के खरीदे।
उन्नीस सौ पैंतालीस पहले गए और वो बाकायदा साइन करके पास करवा के उसको गए थे। ये जो भाखड़ा डैम उन्हीं की देन है। ये ये जो आज कौम जिंदा है, गरीब मजदूर तबका जो जिंदा है, वो छोटू राम की वजह से जिंदा है।
एक बार उसका भतीजा कुलदीप सिंह एसएचओ था उस समय संयुक्त पंजाब में, उससे एक छोटी गलती होगी, उसको सस्पेंड कर दिया, उसको बर्खास्त करवा दिया और दो सौ रुपये दे दिए, किसानी करेगा यहाँ पर कभी आना भी मत।
जमीनें, होटल, ट्रांसपोर्ट, पता नहीं क्या क्या बन जाता, उन्होंने कुछ नहीं बनाया।
जो वकील था उस टाइम पर एक जनानी थी, उसके दो बच्चे थे, ढाई सौ रुपये की ज़मीन थी, उसके ज़मीन कुड़क होनी थी। छोटू राम ने उसके ऊपर पूरी ताकत लगाई। मजिस्ट्रेट बोला जी मैं क्या करूं, ये कानून है, मैं नहीं रोक सकता। जो छोटू राम बोला कानून कैसे टूटता है? बोला ये बाजार से टूटेगा, हम नहीं तोड़ सकते।
Des Haryana tv पर आपका स्वागत है। मैं हूं यादविंदर सिंह। दीनबंधु सर छोटू राम की चर्चा पूरे हरियाणा में होती है, पंजाब में होती है। यहाँ यहाँ पर किसान हैं, जाट हैं, जट हैं, उनका नाम आता है क्योंकि उन्होंने किसानी के लिए बहुत बड़ा काम किया था। हम उनके बुत के नीचे खड़े हैं, उनके म्यूजियम के पास खड़े हैं और हमारे साथ किसान हैं गढ़ी सांपला के। हमारे साथ एक्स चेयरमैन रूप सिंह जी हैं, हमारे साथ रणबीर जी हैं उनकी फैमिली से। सर छोटू राम की यात्रा कैसे शुरू होती है और उनका क्या कंट्रीब्यूशन था और सर छोटू राम को क्यों याद करना चाहिए, ये इनसे बात करते हैं। और ख़ास तौर पर जो हमारी नई पीढ़ी है, किसानी की नई पीढ़ी है, हरियाणा की नई पीढ़ी है, क्यों ज़रूरी है उसके लिए जानना कि कौन थे सर छोटू राम। बात करते हैं तो रूप जी, आपका स्वागत है। आ, सबसे पहला सवाल मेरा ये है कि कैसे यात्रा शुरू होती है, सर छोटू राम बनते कैसे हैं, क्या उनके अंदर चिन्ह थी, क्या उनके अंदर वो बात थी जो उनको इतना बड़ा लीडर बना देती है?
बचपन से बड़े जुझारू थे, नटखट थे, इसलिए उसका नटखट छोटू बोलते थे सब।
जबकि छोटू हाँ छोटू और नटखट था, इसलिए उसको छोटू बोलने लगे।
अच्छा, छोटू नटखट से पढ़ा।
उसका नाम राव रजक रिछपाल था, लेकिन छोटू छोटू कहते, वो छोटू के नाम से ही प्रसिद्ध हो गए और छोटू के नाम से प्रसिद्ध हो गए तो छोटू राम के नाम कहलाया। उसकी खासियत ये थी, बचपन से बहुत तीव्र बुद्धि के थे, हर एक चीज़ को बहुत ही लगन से मेहनत से पूरा करने की कोशिश करते थे और कंपटीशन मारने की कोशिश करते थे, पढ़ता था जो। प्रारंभिक शिक्षा शुरू हुई तो बहुत ही उस टाइम जमींदारा था जो बहुत ही नीचे स्तर गिरा हुआ था, वो हर एक चीज़ को देखता था, गौर करता था। उनके गौर करते करते उसको जुझारू पढ़ाता गया, साहूकारों के प्रति जो ज़मींदारों की जो कार्यशैली थी उसके प्रति उनकी नफरत हुई, फिर ज़मींदारों की दयनीय हालत थी उसके प्रति उसकी हालत हुई, तो उसने ठाना कि मैं अगर भगवान ने चाहा तो किसी दिन इन गरीब
तो हम सफ़र की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप ये बात भी पूरी कीजिए, सबसे पहले वो वकील बनते हैं, शुरुआत कहाँ से होती है?
वकील बने तो सबसे पहले शुरुआत हुई आगरा से। उन्होंने आगरा से प्रैक्टिस शुरू की और गांव-गांव में देहात में घूमे और बोर्डिंग, जाट बोर्डिंग की स्थापना करवाई, जगह जगह हमारे बच्चे कैसे शिक्षा ग्रहण करें। और धीरे धीरे उसने अपना कार्य क्षेत्र बढ़ाया। फिर ये देखा कि हमारे क्षेत्र में भी, रोहतक में भी अपना जन्म स्थली है, वहाँ भी शिक्षा का स्तर बढ़ना चाहिए। उन्होंने 1913 में यहाँ पर जाट स्कूल की स्थापना करवाई, जिसके वह खजांची बने और दूसरे आदमी जोड़े और बड़े संघर्ष से उन्होंने लोगों से ज़मीन दान में मांगी। उस समय लोगों के पास पैसा नहीं था तो सौ रुपये के मेंबर बनने बड़ी मुश्किल था। तो फिर उन्होंने देखा जोड़ा कैसे जोड़े, जमींदारों का कहा शादी में होगा तो अनाज दो पाँच किलो फसल पर, शादी होगी तो पैसे पच्चीस पैसे दो, सवा रुपया दो, ऐसे ऐसे करके जोड़ा। और बाबा मस्तनाथ और सेठ उस छाजू राम ने उस समय एक एक लाख रुपया चंदा दिया था।
तो आप जैसे बता रहे थे 1926 से हम शुरू करते हैं।
फिर उसने हाँ
1926 में कब वो आई, आप आईसीएस की तैयारी कर रहे थे, सुना है।
उन्होंने जो पढ़ते पढ़ते वकालत करते थे, फिर 1926 में आईसीएस की परीक्षा दी, उसमें पास हो गए, लेकिन मेरिट में ना आए। मैथ में अंक गणित थे वो कम नंबर रहे, लेकिन उसने संघर्ष जारी किया, अपनी वकालत जारी रखी। फिर जगह जगह उसने बोर्डिंग बनवाए, बच्चे इसमें रहेंगे, हमारे गांव मजदूर के बच्चे यहाँ रहेंगे और पढ़ेंगे। शिक्षा की अलग जगह आई, जैसे रोहतक में भी उसने जाति पाति का कोई वो नहीं किया भेदभाव। बंगाल से सैनियाल को लाकर यहाँ हेडमास्टर लगवाया। उस शख्स ने इस स्कूल को ऐसा चला दिया जैसे कि बहुत ही ऊंचे स्तर पर।
तब इसके
तो आगे जैसे आप कहते हैं 1926 में अगला कौन सा साल था जिसमें उन्होंने कोई बड़ी प्राप्ति की?
बड़ी प्राप्ति की, पहला चुनाव लड़ा, सो सब हार गए।
1921 में शायद,
नहीं नहीं, बाद में इकतीस में लड़ा वो।
31 में, 1931
फिर उसके बाद दोबारा इलेक्शन लड़ा उन्नीस तो वो पार्लियामेंट के मेंबर बने संयुक्त पंजाब के, और उसमें मंत्री बने।
फिर मंत्री बने
मंत्री बनते उन्होंने कई विभागों का काम बड़ी बखूबी से संभाला। फिर उसने ये देखा कि यहाँ पर जो जमींदारों की हालत बहुत दयनीय है। तब उसने जो हयात खान मुख्यमंत्री पंजाब थे उनसे मिल
सर सिकंदर हयात खां,
उनसे मिलके और एक कानून बनाने की सोची, अब जमींदारों का कैसे भला हो। फिर उन्होंने हिंद हरियाणा के अंदर जो सॉरी पंजाब जो संयुक्त पंजाब था उसमें एक मार्केट कमेटी की स्थापना की और जो साहूकार तबका था वो ओड़े पौने दामों में जमींदारों का अनाज खरीद लिया जाता। उसको ये नहीं मालूम था कि मेरा अनाज किस भाव में खरीदा, कितने पैसे।
फिर एपीएमसी एक्ट बना तब।
ऐसी एक्ट बना और ज़मीन रिक्वायरमेंट के और मार्केट कमेटी की साथ साथ स्थापना की, सेक्रेटरी को आदेश दे दिया जो भी जमींदार का अनाज खरीदेगा मंडी में बोली लगा के खरीदेगा। और जो
एग्रीकल्चर मार्केट प्रोड्यूस एक्ट जो आज के समय में एक्ट है, वो एक्ट जिसको कहा गया कि मोदी सरकार खत्म करेगी, इतना बड़ा आंदोलन हुआ, एग्रीकल्चर मार्केट प्रोड्यूस एक्ट ये सर छोटू राम ने बनवाया था,
जिसकी नोटिफिकेशन उन्नीस सौ हाँ उन्नीस सौ अड़तीस में सूद खारू कानून आया, उसको भी चौधरी साहब ने ही खत्म किया।
सबसे बड़ा किसानी के लिए। फिर सूदखोरी कानून आया, फिर लैंड वाला कानून आया,
लैंड वाला आया, फिर ये आया कुड़की वाला आया, कि उसने ऐसे ऐसे कानून बनाए जो जमींदार और गरीब तबके को, मजदूर तबके को जो ऊपर उभार सके। स्कॉलरशिप की उसने स्थापना करी हरिजनों के लिए, रिजर्वेशन की स्थापना करी, नौकरियों में इनको आरक्षण दिलाया गरीबों को और मजदूर को, हरिजन को।
और, और भाखड़ा डैम की रणबीर जी ये भी
हाँ जी, भाखड़ा डैम की जी उसी ने जो प्रस्ताव करा था और उनका प्रस्ताव पास है उन्हीं के उसमें जो है
वो हम देखते हैं फोटो भी है वो अंग्रेज के साथ, वो 1945 के पहले की है।
पहले की पहले की
पहले किया साहब उन्नीस सौ पैंतालीस पहले गए और वो बाकायदा साइन करके पास करवा के उसको गए थे। ये जो भाखड़ा डैम उन्हीं की देन है।
हाँ
हाँ,
और गोरों ने को कन्विंस किया और साथ ही गांव वालों को भी कन्विंस किया। गांव वालों को कहा कि भाई ये बनेगा तो हमारी खेती बढ़िया होगी।
खेती बढ़िया होगी, अमली आमदनी बढ़ेगी, खुशहाली बढ़ेगी गांव को, है, और इससे जो गरीबी की जो है रेखा कम होगी।
बिजली पैदा होगी। अच्छा, बिजली पैदा होगी। फिर उन्होंने क्या हुआ, बहुत बड़ी अकाल पड़ गए। अकाल पड़ गए तो जमींदारों का जो लागत है ना वो पूरी नहीं मिली।
ये 1930 में जब चालीस में
इकतालीस में, उन्नीस सौ इकतालीस में वी वेमन गवर्नर जनरल थे, लॉर्ड वेमन थे जो वहाँ भारत के जनरल थे, लॉर्ड गवर्नर जनरल थे। उस समय एक मीटिंग बुलाई, मीटिंग बुलाई तो ये फाइनेंस मिनिस्टर थे उस समय हयात खान जो मुख्यमंत्री था, उसने प्रधानमंत्री था, उसने इसको भेजा चौधरी साहब को, जाओ और ज़मींदारों की पैरवी करना। वहाँ पर सेक्रेटरी ने ब्रीफ किया, ब्रीफ किया था, बोला भाई गेहूं के भाव होने चाहिए। बोला भाई हम नहीं कर सकते। उस टाइम सेकंड विश्व युद्ध चल रहा था, बोला नहीं कर सकते, अब नहीं कर सकता तो कुदरती ही <coughs> डॉक्टर वो वी वेमन आ गए और उसने कहा भाई नहीं कर सकते। बोला अठन्नी चौनी, बोला अठन्नी चौनी की बात नहीं कर रहा मैं, मैं तो दस रुपये की बात कर रहा हूँ। बोला नहीं मिलेगी। वो चले गया और ये नाराज़ होकर आ गया उधर से। उसने लोगों ने पूछा कि भाई आप क्या करोगे, आप तो जमींदार हो। बोला मैं चाहूँ तो खड़ी फसल मार देता हूँ। इसका काफ़ी दिनों के बाद कोई शिवा गांव का शायद किसान था, उसने अपनी फसल रखकर उसमें आग लगा दी। अंग्रेज सरकार जो विदेशी सरकार थी उसके हाथ पैर फूल गए। उन्होंने बोला अरे क्या होगा, अगी छोटू राम को बर्खास्त करो। उसने
उसी के बाद ग्यारह रुपये जो रेट मिला उसके बाद मिला।
उसके बाद नहीं, उसके बाद तो इसको दोबारा बुलाया, दोबारा बुलाया तो वो बोला भाई आप तो दस रुपये मांग रहे थे। मैं बोला मैं दस रुपये तो उस समय मांग रहा जब मीटिंग बुलाई थी, और अब बोला ग्यारह चाहिए। उस समय जमींदारों के लिए ग्यारह रुपये हुए।
चौधरी साहब की देन है। ग्यारह रुपये जो भाव अंग्रेज के टाइम में बढ़ाया, ये किसान संगठित कराया उसने, गरीब तबके की मदद की और ग्यारह रुपये जो है ये भाव बढ़वा था उस समय।
आप तो फैमिली से हैं, तो क्या बहुत मान होता है इस बात पर कि आपकी फैमिली से इतने बड़े लीडर पैदा हुए?
मान सम्मान तो है जी, ये, ये जो आज कौम जिंदा है, गरीब मजदूर तबका जो जिंदा है वो चौधरी छोटू राम की वजह से जिंदा है। जो ये उत्तरी भारत में, पंजाब में, हरियाणा में, मध्य प्रदेश में, ये सब चौधरी छोटू राम की देन है। यहाँ यहाँ नहीं, पाकिस्तान तक के लोग जो है इसके किसान।
पाकिस्तान दूसरे तीन देशों में चौधरी साहब की पूजा होती है।
वहाँ कानून तो यही चल रहा है ना, जो लहंदा पंजाब कहते हैं जिसको, जो पंजाब है वहाँ पर यही चल रहा है।
यही कानून, यही यही चल रहा है। और दूसरे विदेशों में भी चौधरी साहब के बुत हैं और वहाँ भी बड़ी पूजा करते हैं। यहाँ पर देखने आते हैं पाकिस्तान से और दूसरे देशों से गोठी को देखने आते हैं और यहाँ हरियाणा को देखने आते हैं। चौधरी साहब ने ऐसा कर दिया हम उसके कारण जिंदा हैं, जमींदारी जिंदा है, मजदूर जिंदा है हिंदुस्तान का।
और कोई इंटरेस्टिंग किस्सा आपके याद हो उनका कोई, जैसे आप सुना रहे हैं पैंतालीस छब्बीस?
वो इतने ईमानदार थे। एक बार उसका भतीजा कुलदीप सिंह एस एच ओ था उस समय संयुक्त पंजाब में, उससे एक छोटी गलती होगी, उसको सस्पेंड कर दिया। आईजी उस टाइम सबसे बड़ा पुलिस का अफसर आईजी होता था। आईजी घूम कर चला जाता था। तीसरे दिन आज उसको बुला लिया, अब ये नाम बदनाम कर देगा, इसको बर्खास्त कर दे। उसको बर्खास्त करवा दिया और दो सौ रुपये दे दिए, किसानी करेगा, यहाँ पर कभी आना भी मत।
मंडी के लिए स्थापना कराई। हमारा कल्लू ठेकेदार होता था, वो सारे मंडियों के ये जो कोटा होता है ना अनाज का, चीनी का, ये मिलते थे, वो लेकर आ गया। वो बोला भाई तुम ऐसे मत करो। बोला नहीं मत लूँगा। वो हयात खान से मिलकर कोटा ले गया और चौधरी साहब को दिखा दिया। वो बोला नहीं, ये मंडी में बढ़िया हमने बसाए हैं, ये अपना काम करेंगे, तुम अपना काम करो। उसको कैंसिल करवा दिया था चौधरी साहब ने। ये नहीं बरता कि भाई ये हमारा ज़मींदार है, ये जाट है, ये करेगा नहीं। बोला नहीं, सब हमारे भाई हैं और सब मिलकर काम करो, आप अपना काम करो, जब कामयाब मिलेगी। सबसे बड़ी उसने ये कहा था, अगर जमींदारी से काम नहीं चलेगा, फौज भर्ती हो जाओ। एक दिन में अठारह हज़ार दो सौ आदमी फौज में भर्ती करवाए थे उन्होंने, जिसमें सेकंड विश्व युद्ध में जब लड़ाई हुई, अंग्रेजी सेना को छोड़कर गोला बारूद लूट कर अंग्रेज अफसरों को मारकर सुभाष की फौज में इन्हें में आके शामिल हुए थे वो आदमी, जिनमें जाट मेहर सिंह, बापड़ोदिया जगत सिंह, ये काफ़ी आदमी थे जो उन्होंने बड़ी कुर्बानी दी थी देश के लिए। चौधरी साहब की देन है।
अच्छा, खुद कुछ नहीं है ऐसे जैसे लीडर होते हैं आजकल तो हम देख रहे हैं जमीनें, होटल, ट्रांसपोर्ट, पता नहीं क्या क्या बन जाता है, उन्होंने कुछ नहीं बनाया।
नहीं बना जी, मैं बताऊंगा। ऐसा था उस समय, उस समय सबसे ज़्यादा ये था जो प्रॉपर्टी का मालिक होगा उसको ही टिकट दी जाएगी, वही मंत्री बनेगा, इलेक्शन लड़ेगा।
इतने बड़े लीडर थे फिर भी।
उसको लोगों ने, जमींदारों ने कहीं बारह सौ बीघे, कहीं हज़ार बीघे, पाँच सौ बीघे ज़मीन नाम करा दी। जब उसके बाद वो मंत्री बन गया तो उसने सबको बुला के सारी की सारी ज़मीन उन ज़मींदारों को वापस ना उल्ट वापस कर दिया, मैं मेरे को नहीं चाहिए। उसके पास उस समय अपने अलावा कुछ भी नहीं था। बहुत ही
एक किस्सा ये था चौधरी साहब का, चौधरी छोटू राम का दो लड़कियाँ थी, एक भगानी देवी, एक राम प्यारी। चौधरी साहब ने बड़े वाली भगानी थी, उसका शादी चौधरी नेकी राम से करा दी, जो वीरेंद्र सिंह के पिताजी थे। दूसरी लड़की है बेरी रिश्ता करा, एक उसको जो है एक रुपये की शादी मतलब पुरस्कार का आगे। उसके बाद उसके लड़के का इंटरव्यू आ गया नायब तहसीलदार में, और चौधरी साहब के पास सिफारिश करने के लिए आ गए। एक उन्होंने उन्हें बुलाकर पूछा, तो चौधरी साहब इसकी ये बोला बात सुनो, ये कितने बच्चे बैठे हैं? ये सब मेरे बच्चे हैं, आप ये रुपया मैंने वापस दे दो और आप जाइए। चौधरी साहब ने वहाँ से रिश्ता तोड़ गए, वो अपनी लड़की नेकी राम के दूसरी बीवी के साथ शादी करी। इतने ईमानदार आदमी थे, ये उनकी मिसाल है।
एक
एक चौधरी साहब की पाकिस्तान के अंदर, लाहौर के अंदर मीटिंग चली थी बहुत बड़ी। उस मीटिंग के अंदर एक किसान चला गया, फटे कपड़े हुए वो पहने हुए, सिक्योरिटी वाला खड़ा था। तो मीटिंग में उस सिक्योरिटी वाले को नज़दीक भी चौधरी साहब के पास किसान आ रहे मिलने के लिए। तो मीटिंग में उसने की कहा, अभी रुको। और चौधरी साहब क्या कर रहे हो, मीटिंग है। और मैंने इस मीटिंग से पहले मुझे मेरे किसान है जो वो बात फटे कपड़े उपड़े पहने, चौधरी साहब मीटिंग को जो है ना बंद करा कर चौधरी साहब पहले वो किसान से मिली, उसकी जो है जितनी भी दीनदयाल जितनी उसकी दुख की कहानी थी वो सारी सुनी उसने, सारी सुनी और बाद में मीटिंग में गए। वो अपने गरीब के और किसान के ही थे।
हिमायती थी वो।
क्या आप कुछ बता रहे थे?
मैं ये बता रहा था कि चौधरी साहब में एक खासियत और थी। अब उसको लिए ये कहा गया, अब भाई चौधरी साहब आपका लड़का नहीं है, आपका वारिस कौन होगा? या जिसका हाथ हल्की मूठ पर जाता है, जम्मू से लेकर पलवर तक वह सब मेरे बच्चे हैं, जिसके पेशावर तक जिसके अंदर पसीने की बदबू आती।
पलवल से लेकर पेशावर तक,
सबसे बड़ी खासियत थी वो सबको अपना एक समान मानते थे,
इसीलिए तो हम याद कर रहे हैं उनको।
याद कर रहे हैं। और जो आज हम जिंदा, हम सीना तान के जो जी रहे हैं जिस हवा में, चौधरी साहब की ही देन है। दूसरे विदेशों में भी हमारे भी ये इसके कानून थे जो बनाए। अभी मोदी सरकार जिसको ख़त्म कर रही थी, ये एक बहुत बड़ा जमींदारी का कलंक होता। हम बिल्कुल वैसी स्टेज पर थे जो 1936 से पहले थे, इसलिए जमींदारों का इतना बड़ा संघर्ष करना पड़ा।
बहुत धन्यवाद आपका। जी, आप कुछ कहना
और आज जो है ये किसान विरोधी अग्नि जो है, ये जो फौज की जो अग्निपथ की जो मोदी सरकार ने बंद कर रखा है, चौधरी साहब ने अपने टाइम में किसान और मजदूर के बाईस सौ जो भर्ती कराए थे जवान, जो सीना तान कर यो कहते थे हाँ भी है। चौधरी साहब इस किस्म के आदमी थे, गरीब और मजदूर की मतलब नौकरी उसके पैसे के लिए उसको हमेशा उसने समाज को गरीब को उभारा है, किसानी को उभारा है, इसलिए वो किसान और मजदूर के देवता थे और मसीहा थे। इसी के रूप में जो याद उसको लोग अपने दिलों में बसाए हुए।
बहुत धन्यवाद आपका।
छोटू राम एक ऐसे आदमी थे, महान किसान थे और महान नेता थे हमारे। उन्होंने दसवीं पास करी, उससे आगे पढ़ना चाहते थे। उसके पिताजी का बहुत बहुत कमज़ोर था। वो बाणिए के पास गए, उस टाइम कॉपरेट का ज़माना था, बनियों के काम था, लकड़ियों से अनाज लेना, लकड़ियों से देना, किसान की मार थी। बनिए के पास गए तो बनिया ने, उसके पिता ने कई बार पैसे आगे लड़का पढ़ाना है, पैसे चाहिए हैं। बनिया बोला ये ला, उसके पिता ने पंखा डोलो।
पंखा पंखा डोलो।
तो छोटू राम को गुस्सा आ गया, उसने उसको गाली दी या कुछ भी धमकाया बनिया। उसके पिता ने उसको थप्पड़ मारा, भाई ऐसे नहीं बोलना था, कर्जा लेना था इससे। वो कर्जा वहाँ से टाल कर दिया और वहाँ से चल दिया रेल में बैठ कर। जब वो लाहौर जा रहा था, रास्ते में छाजूराम टकरा गया। छाजूराम को नहीं पता रोहतक टकरा, कहीं भी टकरा। तो छाजूराम नहीं पता लड़का कौन है, कहाँ जाएगा। तो छाजूराम बोला जी कहाँ के हो आप? मैं वहीं का गढ़ी सांपले का हूँ जी, मैंने पढ़ना है। कहाँ जी? कहीं लाहौर जाएगा यूनिवर्सिटी के अंदर। तो छाजूराम ने उसकी मदद करी, छाजूराम ने उसको पढ़ाया और उसके ऊंचे स्तर पर पहुँचाया। उसके बाद वो वकील बना। वकील बनने के बाद जो वकील था उस टाइम पर एक जनानी थी, उसके दो बच्चे थे, ढाई सौ रुपये की ज़मीन थी, उसके ज़मीन कड़क होनी थी। किसी ने कहा अगर भाई मेरी ज़मीन कड़क होगी, बिला छोटू राम के पास जा, जो वकील था वो रोहतक के अंदर।
तो वो वहाँ गई, छोटू राम ने उसके ऊपर पूरी ताकत लगाई। मजिस्ट्रेट बोला जी मैं क्या करूँ, ये कानून है, मैं नहीं रोक सकता। जो छोटू राम बोला कानून कैसे टूटा? बोला ये वजारत से टूटेगा, हम नहीं तोड़ सकते। जब उन्होंने वकील बना छोड़ के उन्होंने एम एल ए इलेक्शन लड़ा, वो हारा, अगले पलान में फिर लड़ा, फिर बन गया, वो वजारत में नहीं आया। वजारत में नहीं आया। <clears throat> पीरू सिंह मिटिंडवाल शादी के अंदर सांपला मंडी में चीनी ले रहा था खांड शादी के लिए, जब पानी ने ताना मारा, अगर एक खांड तो ले ली चौधरी साहब भाई तो कौन है, अक एम एल ए तो बना दिया, मंत्री तो नहीं बना। वहीं गाड़ी छोड़ और अम्बाला और करनाल जाम लगा दिया, जो कि लॉर्ड गवर्नर वहाँ से दिल्ली आना था। वह नहीं रुका, करनाल नहीं रुका, मुरथल आने का सारी दहिया खाप ने रोक कर ब्रेक लगा दिया। मन नहीं पता छोटू राम मंत्री होगा ठीक से, नहीं तो वापस गो वापस हो जा। जो उस टाइम पर मंत्री बनाया हो, हयात खान सीएम था और ये छोटा मंत्री था। इसने वो काम किए जो आज का नेता कोई नहीं कर सकता। क्यों? उसके अंदर भूख थी जनता की, उसके अंदर भूख थी किसानी की। उसने सबसे पहले वजारत में आते ही कोड बिल पास किया, जो कि भाई क्यों उसने देखा था वो जनानी की जमीन कड़को थी। सबसे पहले हम कोड बिल पास किया, कोई किसी का कर्जा नहीं, न किसानी की जमीन बिकेगी, न किसानी की गाड़ी बिकेगी, न किसानी का घर बिकेगा। ये उसने कानून बनवाया है। तो इसीलिए उसने हमारे लिए वो महान काम किए जो दुनिया में आज का मंत्री कर नहीं सकता। छोटू राम तो आज भी हैं, हमारे नेता आज हैं। क्यों? उस टाइम जनता भूखी नंगी थी, आज जनता छिकी हुई है। आज वो छोटू राम है, उनको जनता देख नहीं रही। क्यों? आज जनता राजनीति में फंसी हुई है, लुटेरों में फंसी हुई है। उस टाइम जनता लुटी हुई थी, इसीलिए छोटू राम को सिर पे बैठा हमने और उसको महान बनाया।
तो ये थे किसान और हम गढ़ी सांपला में हैं जो उनका गांव था और मेरे पीछे म्यूजियम है। और यही बात होती है, किसानों का मसीहा इसीलिए कहा जाता है। सदियों तक वो लोग याद रखे जाते हैं जो लोग समाज के लिए काम करते हैं। और सर छोटू राम भी वो थे जिन्होंने समाज के लिए बहुत बड़ा काम किया।
इसी तरह की खबरें और स्टोरीज को देखने के लिए हमारे Facebook पेज को लाइक करें, फॉलो करें और यूट्यूब पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।